आगबन हुआ है जिनका उपनगर पत्रकार संस्ता तहे जी परिशालेट परिवाबा से मैं आगरे करूँगा क्यों गोपाल सर आप मॉंबई उपनगर पत्रकार संग के प्रांगण में आए संस्ता के अध्याच कोभी ठाकुर जी स्वागत करते वे जटा संकर आदो जी अध्याच कोभी ठाकुर जी मॉंबई उपनगर पत्रकार संस्ता का दिन दर्शिका का भी मोचन करते हुए सांसद दोपाल सेंटी जी और पत्रकार संग की पुरी टीम सांसद दोपाल से आगर करूगा कि अपने मनोगत को भेक करें अज मुंबाई उपनगार पत्रकर संक्या अद्धेक्ष गोविन ठाकोर रामकुमार गुपता जी जटाशंकर शिवा उनके साथी पतादिकारी उपसी भाई और बेनवी आज मुंबाई उपनगार पत्रकर संक्या और से लिख्टी चोका का कारेकम का आप लोगों ने आपर आउन किया मैं और हर साल इस प्रकार का कारेकम करके पत्रकरों को साते अबिनिंदन करता हूं और पत्रकार संक्या और से एक कैलेंडर का भी आप लोगों ने मिमोचन किया ये कैलेंडर धर गर जाएगा हमारी भारितिया संसेती को जीवित रखने में बहुत बड़ा योगदान इस प्रकार के कैलेंडर से होता है और मैं चाहूंगा कि ये परंपर आप सब लोग मिलकर आने वाले दिनों में कायम रखे मुंबई उपनेडर पत्रकार संके लोगों को एक जगा की डिमंड बहुत थालों से आप लोग कर रहे हो लेकिन पत्रकार वैसे दुनिया भर के समस्या के लिए आप लोग लड़ते रहते हो लेकिन आप अपना खुद अपने पत्रकार संको और अप कैसा मजबूत कर सकते हो उसका प्रयास कर दे रहे हैं बहुत बहुत शुबईच्चा धन्यवाद महरतमाता की जय महराष्टा जय स्री रांग जय जय स्री रांग आसब जए अपने पिछे आव लेख सायरे जाओ आपनी पीति Li आपिर नहीं, प्रेवर कें। हैं कि जांफ पर देशां जुद्ध जोद्धूद्ध पर्टक पर टोद्ध जोगी 55 जोद्ध बाई सब लो गहां पर गड़ेगा जाए कि वेच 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 सबसे पहले तो मैं उत्तर मुंबई पत्रकार संग के अद्धेश गोवीन ठाकुर और उनके पूरे टीम को बदाई देता हूं उनका अभिंदन करता हूं हर साल की तरह इस साल भी लिट्टी चोका कई है चोका बाटी कई है उसका कारेकम का आयोजन करते हुए सबी पत्रकार भाईयों को एक साथ में लाने का काम उन्होंने किया और इस प्रकार के कारेकम के माध्यम से हम सब लोग एक साथ में आ जाते हैं हमारे देश के जो खान पान है उसका मजा लेने का एक आउस्वर प्राप्त होता है इस प्रकार का खान पान का मजा तो हम अपने घर पर भी ल जो तरीका होता है लगबग एक ही होता होगा अब तरीका एक ही जैसे हो नहीं सकता है कभी कोई ज्यादा पैसे वाले होंगे तो घी का उपयोग ज्यादा करते होंगे कम पैसे वाले लोग कम करते होंगे लेकिन उसके बावजुद भी उसका जो टेस होता हो एक ही जैसा आता ह जो उसका एक भाव पूरे देस बर में आ गया है वो अपना पन के भावना हो जाता है हमारी का संचुलतिक परमपरा को जब हम लोग का अपनाते हैं उसको अंगीकार करते हैं और उसको अंगीकार जब सारे देस के लोग मिलकर करते हैं तो उसका एक रुत्वा कही है या तो उसका एक ज़जबा उसके एक ताकत ही अलग होती है तो मुझे आज यहां पर लिटी चोका के कारेकम में देखने के लिए मिला मैं जाओंगा कि यह परमपर आप सब लोग मिलकर आने वाले दिनों में कायम रखे इतने हजारों साल के साथ में भी टिका हुआ है, इसमें बड़ोत्री हो रही है और मजबूत हो रहा है इसको आने वाले दिनों में हम अऔर मजबूत करने का प्रयाज करेंगे पुत्र मुंबई में प्रेस क्लब बनाने की भी मांग की है, इस पत्रकार संदे से किस तरह से पूरा करेंगे और आप इस पे किस तरह से आगे कलर उठाएगा। संपर्क में हूँ और उनकी डिमांड है बहुत दिनों से और मैं मानता हूँ कि यह काम भी अगर मैं अपने जीवन काल में पूरा करता तो पत्रकारों से ज्यादा उसकी खुशी मुझे होगी और निशित में प्रेयास करके उसे पूरा करने का कोशिश करूँगा। स्वाकर हम सब के वरिष्ट बाबा जी यानि कि सुशंकर्तिवारी और हरिष्टिवारी जी साल कुछ देगर करें। अरे विया बड़े सोभात की बात है न विया। अपने प्रांगण में आए अतिति का जोर्दा तालियों के साथ स्वागत किया जाए। और मुंबई उपनगर पत्रकार संस्था के दिन दर्शिका का भी मोचन विदायक राजन सिंजी के हाथों किया जा रहा है। इस मौके पर संस्था की तमाम टीम यहाँ पर उपस्तित है। संस्था के सभी लोग हेते की गहराईयों से राजन सिंजी का अभार प्रगट करते हैं। मैं एक बार चाहूँगा कि उनके लिए जोर्दा तालिया भाला करके स्वागत किया जाए। कि यहां लोगियों सामने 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 किया जा रहा है। तक हम जाता के बाहा सची हो यहातों इसमाहिल सिंजी का स्वादत हो रहा है। तो यह ने कि अधिन ए यहां पर लूगिए ज़ेड्ट वहां लेटे रहें घीत का तरोजिया जी का स्वावे समान कर रहा है हमारे संस्ता के तरफ से स्विशक्रतिवारी जी बहुत बहुत धन्यवास तरोजिया जी आप आएं रामपुरा पुस्ता जी से स्विशक्रतिवारी जी तुरेश मिष्रा जी का स्वावे समान करना है यहां देखे सब लोग यहां देखे लिए वाला खड़ा रहे ना उनला ला कि दे तो दे जो जो दो चाहिए उनको जा देखे सर हमारे पीज पत्रकार हमारे पीज पत्रकार अजे सलेम पुरी जी है यहां देखे आए आपका स्वावत संसाप्ति रखे जा रहा है अगरा अगर दो नहीं हो तुम्हार कभी मत समझो तुम्हार कभी मत समझो आये कुछ तरन्न में एक चोटी सी पूस्तर गजल आप सब्सक्राप्ता हूं सोचता हूं कैसे बच्पन के दिन रहे होंगे ना जाने माने कैसे कैसे दुख सही होंगे मा दिल के अर्मानों को सपनों से सजाई होगी खुद भूखी रह करके हमें दूद पिलाई होगी कभी 84 मुशिवत ने भी जो ली हल्चल तो मान दिमात दिराब रोरों के विताई होगी सिर्फे असास कर आखे छलकती दिल भी भर आता अपनों से अलग कर मा को बेटा की न पस्ताता चाहे लो जनम फिर से लुटा दो दुनिया की दौलत दुबारा मा नहीं मिलती ना बस्पन लौड कर आता जिद्दिकी जी रहे हैं जो भी गम के साये में पूछिए उनसे की जिवन की हरकिकत क्या है जो सारी उम्र तरस्ते रहे मंता के लिए उनके दिल से पूछो मा की मुहभत क्या है उनके दिल से पूछो मा की मुखबत क्या है मैं दिल की हर धरकन में बसा मा का प्यार है मेरे दिल की हर धरकन में बसा मा का प्यार है मा के कदमों तले जन्नत है मेरा संसार है अपनी हर सांस में खुश्बू तेरी महसूस करता हूँ मेरे लहू का हर कत्रा मा तेरा कलदार है मेरे लहू का हर कत्रा मा तेरा कलदार है दोस्तों मा दुनिया की हसिन मा कुद्रक का हसिन तुपा दुनिया की अन्मो धरोर है मा के आगे पूरी काइनात का वजन कुछ भी नहीं हरे मा के बगर तो स्रिष्टी की कलपना भी अदुरी है मैं उसकी तहरीर चुम लेता हूं उसकी तद्बीर चुम लेता हूं दर्द जब हद से गुजरता है कभी मा की तस्वीर चुम लेता हूं मा की तस्वीर चुम लेता हूं दोस्तों मा की एक उस्वीर नज्र मैं आप सब के हवाले करता हूं यह नज्रूं हरे एक सक्स को समर्पित है जो अपनी मा से बेन कहा महबत करते हैं नंत का उन्मान है कभी भूले से दिलना मा का दुखाना यारो नहीं बह जाएगा अश्कों में जामाना यारो मा की मही मा का इस धरा पे कोई तोल नहीं मा की ममता बड़ी अनमोल कोई मोल नहीं कौन सुख चैन भला खोता है किसी के लिए फकर एक मा है जो मरती तेरी खुशी के लिए अज खुश हाल जो बुलसन तेरा बगीचा है दोस्त माने इसे अपने लवू से सीचा है कभी भूले से दिलमा का दुखाना यारो नहीं बह जाएगा असकों में जमाना यारो कभी रोया तो मा तुझ से लिपट के रोई थी मही भाजत में तेरी रात भरना सोई थी गिले विस्तर पे मा खुद सोई खता कर तुझ को सुलाई रात भर सिने से लगा कर तुझ को लोरिया गा के सुनाई थी तुझ सहाल रहे चाद के जैसा ही आचल में मेरा लाल रहे कभी भूले से दिल मा का दुखाना यारो नहीं बह जाएगा असकों में जमाना यारो कभी तनहाई में जब मा की आद आती है आख भर भर के आसुओं से चलक जाती है था बद नसीब मेरा रभ भी मुझे से रूठ गया हुई रूषत जहां से मा का साथ छूत गया न दिल को ख़व है दुनिया के इन खुदाओं का है सर पे जब तक मा के यसर दुआओं का कभी भूले से दिला मा का दुखाना यारों नहीं बह जाएगा या स्कों में जामाना यारों नजब का अखरी पन पढ़ताओं दोस्तों किसी सुरत में भी ममता की डोर मत तोडों निकाल घर से मा को आसरम में मत छोडों स्रिष्टी की कलपना भी मा के बिनिया धूरी है मा के कदमों में जुकी काइनात पूरी है दुबारा जन भी लेकर जहां मैं आओगे दूद के कर्ज को फिर भी चुका न पाओगे मुंबय उपनगर पत्रकार संके आदरनिय द्यक्ष गुविन ठाकुन जी तुसाथ द्यक्ष रांकुबार गुंता जी जड़ा सिंकर सिंग जी महासचियों पत्रकारन सबका नाम लेवे पड़े नहीं बड़ा लपड़ा सिंग जी अरिशंकर तिवारी जी राके तिवेजी राजु त्वरलेकर जी आसी सिंग मिने दूचर इगडेश कवडे सत्यम सिंग शानली सिंग जी जिसका नाम छूड़गे आपके लिए माफी चाथ पत्रकारों का एक पाटी चोका का मुझे लगता में दूसरी है तिसरी बारा आए तिक टूगेदर हो जाता सारे लोग में लियाते हैं सभी से बाच्चित हो जाती है सभी को बहुत-बहुत सुख्रमना है देता हुए कि इसी प्रकार आप पत्रकार सब एक साथ चुटे इचन पत्रकारों का बजबूत हो और हम जैसे लोगों को पाकितों का खाने का सरसर मिले आप लोग नए मुझे आमें बुनाया वुद कि बढ़ियए इसके वे सभी वोथ है बहुत-बहुत-बहुत-घंदर करना चाहूंगा जहिर, गया शीला प्त्रकारमना हमारा अब जो बदल दे सबके वीचार उसे ही कहते है जेपी पत्रकाव जब प्रगाश जेपी का मतलब ही होता है कि एक मेरे खाल से दो दशक से मैं जान रहा हूं इनको और वो दौर था जब डीडी से आपका करिये शुरूआ था किसे टीट्फसे तो आज जो ये सफर आ है कहीने कही से हम सब को इन शेप्रडाल लनी चाहिए और जिस तरीके से यात्रा परती जा रहे हैं तो कहीने कहीने हम लोगों को भी अपडेट होना पड़ा है वैं अपना थ्वाचार में पताना चाहूंगो जेपी जी मैं प्रिट प करेक्टर आया बोला कि भाई कल से आप लोगों को ना हाथ से नहीं देना लिख की देना पड़ेगा तो सब डर गए तो डर के आगे जीत है ना तो फिर अनल फार्ण ने सब को ट्रेंड किया गया और धीरे-धीरे सब सीख लिए तो फिरेंट मीडिया से जो लोग आते हैं इल जरूरत नहीं होती है तो हम चाहेंगे कि उसी माध्याप को जिन्हों ने चरितार्ट किया है अपनी मेहनत से जेपी को हम चाहेंगे मंच बनाएं इनका स्वागत होगा जेपी जी आपका बहुत बहुत स्वागत है जेपी जी का स्वागत करते हुए शिप्शकर जी बहुत पूल और तुल्सी क्या बात है मुंबई उप्यागर पत्कार संता ने हर साल की तरह इस साल भी लोकेशन चे जिवाएले की भावना है वही है इन मुंबई में इलेक्ट्रोनिक मेडिया की शुरुवात हुए 99 में उसमें एंकरिंग, विल्ड रिपोर्टिंग, आउटबूट, असाइनमेंट, संतोस दिवारी, भरत मिचरा तमाम हमारे जो साथी हैं वही पे इन मुंबई में मिले और हम लोगोंने मुंबई में नाइट पर शुरुवात की, पहले मुंबई में नाइट में कोई टीम निकलती नहीं थी, दो इतीन चैनल से जी नहीं उस्ता आस तक था, आस तक भी 24 गंडे का चैनल नहीं था, 24 गंडे का चैनल आस तक 2000 को बना, और NDTV और स्टार ये चैनल से जो चार बुलेटिन चलाते थे दूर कि फिल्म में कैसेट लेकर हमें एरपोर्ट पर खड़े लेना पड़ता था, किसी यातरी को पगड़ने के लिए, ताकि वो कैसेट हमारी समय पर दिल्ली पहुंच जाए, और दिल्ली पहुंच के वो समय पर एडिट होकर ऑन एर 9 बजे की बुलेटिन हमारी बने, उस बुल पहुंच जाओ, आपको मैक्सिमम दो बजे की फ्लाइट पकड़नी है, मनद दो बजे की फ्लाइट से निकलना है, तो चार बजे दिल्ली पहुंचेगी, पांच बजे लेके निकले का राइडर, साथ बजे तक वो एडिट होगी और साढ़े साथ बजे तक इसको आउटप से हम रिपोर्टिंग करते थे, सिंगल एक मैसेज आता था, जब आपको PCO के जाना है, PCO से पूरी स्क्रिप्ट लिखानी है, कि गोविन टावर में गिरा है, चार मंजिला इमारत, बारा लोग मरे है, और अगली रिपोर्ट फिर दस मिनिट के बाद, तो वो एक दौर भी सबस्ते पैदानी हैं, बहुत सारी बाते हैं, बहुत दौर बदना है, लेकिन एक रही चीज, इस पूरे 30 साल के जनलिजम में सिखाई है एडियाटीव में ब्यूरोचीफ रहा आइडियाटीव में डेपूटीव ब्यूरोचीफ रहा हमारे साथ में रिकॉडरो थे वह आज ब्यूरोचीफ है वह आज डिली असाइन्मेंट पर है आउटपूट पर है तो खुशी बहुत मिलती है लेकिन आप लोग अपनी फैनेंशल ग्रोथ को बढ़ाते रहे क्योंकि हम क्या गड़ते हैं बंखटा बिल्डिंग करी आग लग कि दो यारा नगों को या तो आप निजपनी जारी रहना है तो आपको उतने इंकम सोर्स को पगड्के चलना पड़े nggak अपने इंकम् स्वर्स को बढ़ाना पड़े और निश्ची तुरुप से आपका आना कही ने कही से हमें उन दिनों की याद दिलाती है जब आप अलाग अलाग एंगल से दिखते थे कैमरा तो कहीं भी पहुच जाता है लेकिन हमने आपको अलाग एंगल पर चड़ते हुए देखा है काम करते हुए देखा है और संदोश कि आपका भी बहुत बहुत सौगत है और जो भी लोग आप रहा है उनको जामके ये बहुत खुशी होगी कि मुंबई की लड़की शब्नम शेख मुंबई से एध्या जी गई पैदा तो कहीं न कहीं से हम समाज को जो जोड़ने का काम करते हैं यहां हाजी अली में महाइम दर्गा में या अजमिर शरीफ हैं हम अक्सर जाते हैं हम हिंदू हैं या मुस्लिम हैं यह तो बात की बात है लेकिन एक शक्स है जो भारतिय जट् अपनाओं को समझती हैं और समाज सिवा में लगातार अपनी दिद्धार्या को बिताते हुए हमने दिखा है शहराज सेख जी को हम चाहेंगे कि यहां पर मंच पराएं जिन्हों ने आज के कारगम में हर पत्रकार के लिए तुल्ची के पोधे की गरसा की तो जो ड़नात त हारी है उसकी एक उदारण है शहराज सेख जी मुंबई उपनेगर पत्रकार संथा की तरफ से आपका बहुत बहुत सवागत है कि आपके मुखार बिंजम चाहेंगे कि दो शप्त कह दीजिए कि हमारे जो पत्रकार है उनका भी एक परिवार है और तो भावराओं को समय देंगे जरूत है एक बार जोड़ा तालिया हो जाए शैनाल जी के लिए मंता तूना गई मेरे मंते दांग चले गए आंक की रोष्णी चले गई बाल छण हो गए लेकिन तुल्सी दास जी ने काया कि मंता तूना गई मेरे मंते हम जाएंगे कि आप गमच्छा और हाए के यह बड़ी फुशी की बात है जैपी जी मैंने इस पिक्टर की पर बिजिटी की ती सब्स्राव को आप इसावार तो इसकी आवे के गंशा से लाकेश त्रिपादी जी आप बहुत बहुत धन्वाज में दूसरी बार आया हूं में ज्यादा कुछ कहने के मोड में नहीं हूं में पत्रकार था बैस कारिकम के प्रमुक्स अलचक भाई जैप्रकास जी को सुन रहा था उन्हें ने बहुत अच्छे पहलू पे जहर दिया कि पत्रकारों को अपने आर्थित पहलू को मज्यूद करना चाहिए बहुत सुन्दर बात है लेकिन किसी ने कहां है कि पत्रकारों के उबर जो बाते लागू होती है यह पत्रकार जो समझते हैं कि हम यह हैं संतन का का सीक्री से काम आवज्जात पलाया टूटी भिसर गए ह तो अगर वो आर्थिन चीज को ज्यान देगे तो मिले को लगता है पत्रकारता में उत्रा फोकस नहीं हो पाएगे एक दूसरी बात है कि पत्रकारों को जीवन होता है एक छोटी सी कहानी है बहुत बड़े लेखक थे पत्रकार थे लिखा पड़ा करते थे वह जमाना था कि प को लुटी में उसी समय पत्र आया पत्रकार महोदे के घर पे तो ऊणोंने पत्रकों फोल ना और पढ़ा दो समय जिसा ने भी जहां पे उनकी कविता आया कहा अश्य कानी जो प्रकासी ठूई थी तो उसमें अलसे हैजानी ने लिखा रिख आपकी कर्याय को लिख in my जुगार तो भोजन का हुआ सुबह बड़ी अच्छी तैयारी थी पत्रकार मौदे के जो भी उनके वस्त्र थे उनको अच्छी से किया और जोला-उला टांग यो अपना गए और उनोंने कैस लिया कैस लेकि जब वही अपनद तो पत्रकार की पत्ली खिन्की से देख रही थे कि कब वह आएं कि घर का सामा आए तो खाना वाना बिरे तो उसने लेखा कि मेरे पती कि खचर में सामान बरके चले आ रहें बड़ी खुस हुए कि एक खचर सावाज जब उत्रह तो flipping हिरे खट-ख जोफे घर में खाने को नहीं है और तो धारू की भोतली आए ओसे सेुनु आ नहीं खाने का वादा खाना देने का वादा उपर वादा उपर वाले नहीं किया है ता उसने इसलिए मैंने ऐक साहसँ यह कहुत है कर देज में आज आप Bisak सबसे बड़ी बात है कि आज पत्रगारों के अंदर इस तरह कि मैं दूसरे कारिकम में आया हूं आपके और जब आपका बुलावा आया है तो मैं वास्टा में बहुत कुछ हुआ हुआ संतोस भाई से मैं दूसरा चुला ने लेकिन उस रास्ते के मातल से अगर अगर कभी भी किसी तरह के काम आपाऊ तो मैं हमेशा आप के लिए तैयार रहूंगा बहुत दो धन्वाद जैसे नेतरी है पात्मा से एक सी उसेना नेता हूँ अगर यह दिल धड़केगा तो अगर दो धन्वाद जैसे नेतरी है और दूसरी महिला नेता है समाज सेव क्या मादवी बंडारी जी हम उसे सीचाते हैं अभी मंच पर आये अधर तो तबियत से उचा लो यारो तो आपकी मेनत कहीं न कहीं से एक न एक दिन आपकी प्रतिवा का सम्मान जरूर करती है और हम पत्रकारों की तरफ से आपनों को बहुत दुआएं हैं कि आप इसी तरह आगे बढ़ते रहें और समाज को वो सब दीजिए जिसकी जरूरत आप महसूस करती हैं कालेंडर पूरे साल तक संभाल के रखेगा सारे पत्रकारों की पहलत है इसमें हम चाहें के दोश आप वो लियां कि अजिए अजिए आप लोगों का भी बड़ा परिवार होता है आप लोग जगा जगा हमारे लिए इतने महान से आते हूं और बहुत अच्छे से हम लोगों का आने जाने का स्वाज़त करते हूं खुद अच्छा लग जाईए देखके मैं भी शिवसे ना कि पशा का पर मुग हूं मलार इस पढ़नवारी से मिराम फातीमा शेक है थैंक यू बहुत बहुत हमारे लो कर ऐस्पार नगर जाते हुआ हमारे अच्छा लगो में बहुति राले देगlove का ब Pew 04 अभी च्वब्वत के इतने साफ देख़के में जाता उतने, इतने